हेलो my dear friends, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे structure of store. Structure of store में हम देखते हैं कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होता है तो उसमें क्या होता है, सबसे पहले जनरल मैनेजर कंट्रोल करता है, सभी डिपार्टमेंट को देखता है कि उनमें क्या काम हो रहा है। अगर हम बात करें पर्सनली स्टोर की, तो स्टोर को सबसे मतलब जो स्टोर मटेरियल मैनेजर के ऊपर, यानी कि मटेरियल को मैनेज करने वाला जो मैनेजर होता है, उससे ऊपर होता है जनरल मैनेजर। जनरल मैनेजर मतलब सभी डिपार्टमेंट को देखता है कि क्या हो रहा है। देन जो जनरल मैनेजर जो भी गाइडलाइंस या जो भी उससे नीचे कौन होता है, मटेरियल मैनेजर होता है। देन सुपरिटेंडेंट होता है स्टोर को मैनेज करने के लिए, स्टोर सुपरिटेंडेंट होता है। फिर उसके बाद होता है स्टोर ऑफिसर, देन होता है store keeper. Store keeper mainly main person होता है स्टोर को मैनेज करने के लिए। तो स्टोर कीपर जो होता है ना, दो तरीके से डिवाइड होता है, यानी कि स्टोर कीपर रॉ मटेरियल के लिए एंड स्टोर कीपर स्टॉक जो कि होता है उसके लिए। तो जो स्टॉक के लिए स्टोर कीपर होता है उसके लिए एक असिस्टेंट स्टोर कीपर भी होता है, यानी कि स्टोर स्टॉक को मेंटेन करने के लिए जो हमारा स्टॉक होता है उसको देखने के लिए, यानी कि उसका असिस्टेंट भी रख देते हैं। कई बार वो नहीं होता है या वो उसके पास ज़्यादा काम होता है तो वो उसको देखता है स्टॉक को कि कितना हमारे पास में अवेलेबल है। देन रॉ मटेरियल जो भी आ रहा है मटेरियल उसको देखने के लिए आ, क्या होते हैं, जैसे कि असिस्टेंट स्टोर कीपर्स होते हैं, यानी कि एक स्टोर कीपर के नीचे असिस्टेंट होते हैं। और रॉ मटेरियल में भी अलग अलग टाइप का रॉ मटेरियल होता है, यानी कि एक तो रॉ मटेरियल जो आ रहा है, देन टूल्स एंड इक्विपमेंट यानी कि मेंटेनेंस के करने वाला, या फिर स्टेशनरी के लिए। तो इस तरीके से जब भी जो जो आइटम्स होते हैं मेनली यूज़ होने वाले आइटम्स, तो उनके लिए अलग अलग ये असिस्टेंट बना देते हैं, यानी कि जो बड़े बड़े फॉर्म होते हैं तो उसमें अलग अलग असिस्टेंट बना दिए जाते हैं ताकि वो उसको देख देखे अच्छे से। यानी कि जो असिस्टेंट स्टोर कीपर होगा वो स्टेशनरी को देखेगा एक तो, या फिर टूल या मेंटेनेंस इक्विपमेंट्स को ही देखेगा, या एक रॉ मटेरियल को ही देखेगा। और जो स्टोर कीपर होगा वो मतलब कि इस तरीके से डिज़ाइन होगा, स्टॉक को देखेगा या फिर रॉ मटेरियल को देखेगा। Mainly store keeper main person होता है स्टोर रूम के अंदर, वही रिस्पॉन्सिबल होता है सभी आइटम्स के लिए, उसी के अंडर चार्ज होता है सभी आइटम्स का कि कितना आ रहा है कितना जा रहा है। तो सभी चीज़ों का मेंटेनेंस करना या कुछ वेस्ट हो रही है या जो ओवर यूज़ हो रही, जो भी चीज़ें हो रही हैं, तो सभी चीज़ों के लिए जो स्टोर कीपर होता है वही रिस्पॉन्सिबल होता है सभी चीज़ों के लिए। तो ये था डिस्कशन, आई थिंक आपको हेल्पफुल लगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है शेयर ज़रूर करना। मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ में। Have a nice day.